नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi supercoaching ias by TestBook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। दोस्तों, टेस्टबुक की तरफ से आपके लिए एक नया इनिशिएटिव तैयार किया गया है। यहाँ पर हम आपको weekly current affairs, वो भी सब्जेक्ट वाइज कवर कराएंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज हम science & technology का weekly current affairs इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसी तरीके से आने वाले दिनों में हम polity and IR, environment and economics के करंट अफेयर को भी कवर करेंगे। पिछले हफ्ते जो भी करंट अफेयर न्यूज़पेपर में हाईलाइट था उसको हम जो है अपनी weekly current affair वीडियोस में सब्जेक्ट वाइज कवर करेंगे। ये आज पहला वीडियो है। इसी तरीके से हम आने वाले टाइम में आपको पूरे साल का करंट अफेयर जो है कवर कराएंगे एंड then उसके आगे भी। इन वीडियोस से आपको एक तो रिवीजन करना बहुत आसान हो जाएगा, आप सब्जेक्ट का सिलेबस के साथ लिंकेज सीख जाएंगे और साथ ही जब प्रीलिम्स पास आ जाता है तो आपको सर्टेन सब्जेक्ट्स को ज़्यादा टाइम रिवाइज करना पड़ता है। For example science and technology, तो उनकी सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट बनी रहेगी तो आप जो है अपना रिवीजन बहुत अच्छे से कर पाएंगे। मुझे उम्मीद है कि ये इनिशिएटिव आपको पसंद आएगा। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि ये इनिशिएटिव आपको कैसा लगा। आइए शुरुआत करते हैं आज का पहला वीडियो बेहद एनर्जी और एक पॉजिटिव एप्टीट्यूड के साथ। यहाँ पर देखिए हम कौन-कौन से टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। पहला है रीजनरेटिव एग्रीकल्चर। दरअसल IPCC intergovernmental panel for climate change की तरफ से एक रिपोर्ट आई थी। उस रिपोर्ट के अंदर रीजनरेटिव एग्रीकल्चर पर काफ़ी एम्फेसिस किया गया था। तो ये क्या होता है इसको समझेंगे। दूसरा टॉपिक है वेव एनर्जी जनरेटर। कुछ साइंटिस्ट के द्वारा समुद्री जो तरंगे होती हैं उनसे एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करके उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की एक टेक्नोलॉजी बनाई गई है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। थर्ड हमारा जो टॉपिक है 266 मिलियन ईयर्स ओल्ड फॉसिल्स। दरअसल हमें 266 मिलियन साल पहले कुछ फॉसिल्स मिले हैं। ये जो जीवाश्म हैं ये हमें इस अर्थ का जो एक इवोल्यूशन हुआ है उसको समझने में हेल्प करते हैं। Then इसके बाद open A I chat PGT को हम पढ़ेंगे। ये जो open A I chat PGT है दरअसल एक स्टार्टअप के द्वारा बनाया गया चैटबॉट है। इस चैटबॉट की विशेषता ये है कि ये ह्यूमंस की तरह बात करता है, एकदम नेचुरल कॉन्वर्सेशन करता है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो इस चैटबॉट के द्वारा हासिल की जा सकती हैं। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में बज क्रिएट कर रहा था क्योंकि अभी इस चैटबॉट का सिर्फ बेटा वर्जन लॉन्च हुआ है, बट पब्लिक ने काफ़ी एप्रिसिएशन के साथ इसको एक्सेप्ट किया है। तो इसके बारे में थोड़ा सा समझेंगे। ये डीप लर्निंग पर काम करता है, इसीलिए हम डीप लर्निंग के बारे में भी एक बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है जगदीश चंद्र बोस, महान साइंटिस्ट, महान वैज्ञानिक, इनके बारे में बात करेंगे। देखेंगे कि विज्ञान में और भारत के लिए इन्होंने क्या कुछ किया था, एक छोटी सी चर्चा। एंड then and में हम देखेंगे space tech innovation network SPIN, ये क्या है? दरअसल इसरो के द्वारा first of its kind initiative है ये, जो एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जो है स्टार्ट किया जा रहा है। इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। और अंत में हम प्रीलिम्स के लिहाज से कुछ एमसीक्यूज को भी सॉल्व करने पर प्रयास करेंगे। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहली न्यूज रीजनरेटिव एग्रीकल्चर। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक आर्टिकल आया था, here is why world needs regenerative agriculture. वैसे तो ये कृषि से संबंधित टॉपिक है, या आप इसको पर्यावरण से भी लिंक कर सकते हैं, बट आजकल एग्रीकल्चर के अंदर सर्टेन टेक्नोलॉजीज का यूज होने लगा है, इसलिए आप इसे साइंस टेक में भी पढ़ सकते हैं। कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो ग्रे एरिया में होते हैं, जिनको आप मोर देन वन टॉपिक या वन सब्जेक्ट के साथ लिंक कर सकते हैं। For example this regenerative agriculture. तो मैंने आपको बताया था आईपीसीसी की एक रिपोर्ट आई थी। रिपोर्ट का क्या नाम था? Climate change, let me just select the pen, climate change and land. Okay, इस रिपोर्ट में बेसिकली जो है इस रीजनरेटिव एग्रीकल्चर पर काफ़ी जो है एम्फेसिस दिया गया था। उन्होंने ये बताया था कि अगर वर्ल्ड के अंदर एक फूड सिक्योरिटी लेकर आनी है, अगर क्लाइमेट चेंज से अपनी जो सॉइल है उसको प्रोटेक्ट करना है, तो दिस इज द सॉल्यूशन. यहाँ पर बेसिकली देखिए सॉइल को जो है सेंटर में रखा जाता है, यानी कि मृदा को। दरअसल हम सबको पता है कि मिट्टी अगर अपनी न्यूट्रिशन वैल्यू खो देती है, अगर पोषक तत्व खो देती है या सॉइल का इरोजन हो जाता है, तो इसका जो सीधा सा असर पड़ता है वो हमारी फूड सिक्योरिटी यानी कि खाद्य सुरक्षा पर पड़ता है, राइट। और जैसे जैसे हमारे वर्ल्ड में पॉपुलेशन इंक्रीज होती जा रही है, हमें मोर फूड जो है बेसिकली प्रोडक्शन करनी पड़ेगी। इसके लिए वैज्ञानिकों के द्वारा अलग-अलग सजेशंस दिए जा रहे हैं, जहां पर आईपीसीसी ने एक्चुअली क्या कहा है, रीजनरेटिव एग्रीकल्चर एक सॉल्यूशन हो सकता है। तो व्हाट इज रीजनरेटिव एग्रीकल्चर? तो दरअसल ये एक होलिस्टिक फार्मिंग सिस्टम है। होलिस्टिक फार्मिंग सिस्टम दरअसल यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया सॉइल की हेल्थ पर, और अगर सॉइल की हेल्थ अच्छी होगी तो फूड की क्वालिटी अच्छी होगी। साथ ही बायोडाइवर्सिटी इंप्रूवमेंट पर वाटर और एयर क्वालिटी को ध्यान रख के काम किया जाता है। ये सारी चीज़ें कैसे हासिल होंगी, इसके लिए सर्टेन मेथड्स जो है यहाँ पर सजेस्ट किए जाते हैं, जैसे क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन या फिर क्रॉप को रोटेट करके यूज करना, क्रॉप का रोटेशन यूज करना, इसके अलावा क्रॉप कवर यूज करना। मैं इन सारी चीज़ों को आपको डिटेल में समझाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करते हैं, केमिकल्स जो हैं फर्टिलाइजर्स में और पेस्टिसाइड्स में उनका लेस यूज करें, more emphasis to natural farming और द ऑर्गेनिक फार्मिंग, राइट। इसके अलावा टिलेज को जो है कम यूज करें। देखिए टिलेज को हिंदी में मेरे यहाँ एक्चुअली खेती को जोतना बोलते हैं।
तो जब टिलेज होता है मिट्टी का तो मिट्टी उथली हो जाती है, क्योंकि हम मिट्टी को क्या है डिस्टर्ब कर देते हैं। तो जो टॉप सॉइल होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है पौधों के विकास के लिए, वो टॉप सॉइल क्या है ढीली पड़ जाती है, उसका जो एक गठन था वो ढीला पड़ जाता है। तो अगर तेज बारिश हुई या तेज हवा चली तो वो टॉप सॉइल जो है या तो बह जाती है, उड़ जाती है। इसकी वजह से मिट्टी अपना एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा खो देती है। इसीलिए अब ये कॉन्सेप्ट आ गई है कि जीरो टिलेज फार्मिंग होनी चाहिए, राइट। इसके बजाय अगर आपको एग्रीकल्चर के सिस्टम के तहत मिट्टी में एरेशन, हवा की ज़रूरत है, तो आप मोर इको फ्रेंडली तरीके यूज़ करो, जैसे केचुए, अर्थवॉर्म्स। अर्थवॉर्म्स जो है मिट्टी के अंदर एक एरेशन कर देते हैं, तो आपको टिलेज की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। ये समझ में आया। इंटीग्रेट करना है लाइव स्टॉक्स को, जैसे अगर आप पशुओं को और खेती को साथ लेकर चलेंगे तो कल को पशुओं से जो आपको एक अपशिष्ट मिल रहा है उसको आप बेसिकली कंपोस्ट के रूप में, खाद के रूप में भी प्रयोग कर पाएंगे। साथ में क्या बोला गया है, जो कवर है क्रॉप्स का वो यूज करना चाहिए। ये देखिए, ये यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि मेन फसल के बीच में इस तरह से जो है छोटे-छोटे प्लांट्स को भी प्लांट किया गया है। ये बेसिकली हमने क्या किया, इस मिट्टी को क्रॉप से कवर कर दिया है, फसलों से ढक दिया है। इससे क्या है, मिट्टी का मॉइस्चराइजर इंटैक्ट रहता है। तो ये एक तरीका होता है। फिर क्रॉप की हमने क्या है, रोटेशन करनी है, ठीक है। इसके अलावा हमने क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन भी करना है। जैसे फॉर एग्जांपल हम क्या कर सकते हैं, मान लीजिए हमने पहले साल में मेज लगाया है, मक्का लगाई है, तीसरे साल में हम वीट लगा सकते हैं, पांचवें साल में फिर वीट लगेगा, ठीक है। इसके अलावा रेप सीडलिंग वगैरह होगी। इस तरीके से जो है हम एक रोटेशन कर सकते हैं क्रॉप्स का। देखिए, मिट्टी के अंदर एक ही फसल अगर बार-बार लगाई जाएगी तो उस फसल की अपनी न्यूट्रिशन को लेकर एक रिक्वायरमेंट होती है, तो पर्टिकुलर पोषक तत्व मिट्टी में खत्म होता चला जाएगा। लेकिन अगर हम रोटेशन रखेंगे तो उस हिसाब से न्यूट्रिशन भी अलग-अलग खर्च होंगे और मिट्टी में किसी एक चीज़ की सीवियर कमी नहीं आ जाएगी। दूसरा क्या होता है, हर फसल का अपने एक रूट सिस्टम होता है कि कितनी डीप रूट जा रही हैं। अलग-अलग रूट सिस्टम की वजह से मिट्टी के अंदर पोर्स बन जाते हैं, देन अगेन वो पोर्स एयरेशन में हेल्प करते हैं। तो फाइनली हम अगर बात करें तो रीजनरेटिव एग्रीकल्चर के पांच मेजर प्रिंसिपल निकल कर आते हैं, जो प्रीलिम्स में पांच ऑप्शन बनकर आपके सामने आ सकते हैं, याद कर लीजिएगा। जैसे हमें क्या करना है, सॉइल डिस्टर्बेंस को रिड्यूस करना है, इसके अलावा हमें सॉइल को कवर करना है, इसके अलावा हमें लाइव रूट्स सॉइल के अंदर ऑल ओवर द ईयर रहे ये इंश्योर करना है, ठीक है। तो लेग्यूम्स वगैरह हम लगाते हैं, क्रॉप डाइवर्सिटी को जो है हमने क्या करना है, प्रमोट करना है और लाइव स्टॉक को इंटीग्रेट करना है। ये अगर आपको याद रहेगा तो आप रीजनरेटिव टेक्नोलॉजी, रीजनरेटिव एग्रीकल्चर पर बेटर तरीके से आंसर कर पाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक, यहाँ पर देखिए आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स थे उन्होंने एक्चुअली तमिलनाडु के कोस्ट पर एक वेव एनर्जी जनरेटर को पहले डेवलप किया, देन डिप्लॉय किया।
ये जो रिसर्चर्स थे आईआईटी मद्रास के, इन्होंने बेसिकली क्या किया है, एक सिस्टम बनाया है जो सी वेव, समुद्री तरंगों की एनर्जी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करेगा, बिजली का उत्पादन इससे होगा। ठीक है, आप सबको पता है कि हम मोर इको फ्रेंडली तरीके ढूंढ रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के, फॉर एग्जांपल सोलर एनर्जी। इसी तरीके से वेव एनर्जी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी बनाना भी एक क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स हो जाएगा, करेक्ट। अब यहाँ पर देखिए, इसका जो हमने नाम रखा है वो सिंधुजा वन रखा है। प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है सिंधुजा वन क्या है, क्या कोई पनडुब्बी है या फिर कोई बेसिकली क्या है, कोई आपका एयरक्राफ्ट है या कोई ड्रोन है, है ना। तो आपको याद होना चाहिए ये वेव एनर्जी जनरेटर है। ठीक है, अब देखिए बेसिकली 20 मीटर की जो समुद्र की डेप्थ है लगभग, वहां पर जो तमिलनाडु का तूतीकोरिन कोस्ट है वहां पर इसको डिप्लॉय किया गया है। मोर अबाउट द न्यूज देखते हैं। देखिए ये जो वेव एनर्जी जनरेटर है ये एक टेक्नोलॉजी का यूज करती है। उस टेक्नोलॉजी का नाम है पॉइंट एब्जॉर्बर एनर्जी कन्वर्टर। इस टेक्नोलॉजी में होता क्या है, ये जो एब्जॉर्बर वर्ड है ना, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसमें होता क्या है, अपने आसपास की एनर्जी को जो है डिवाइस एब्जॉर्ब कर लेती है और ऐसा वो जो वहाँ की एक रिलेटिव मूवमेंट है उसके जरिए करती है। थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्या है, एक फ्लोटिंग स्ट्रक्चर होता है तैरता हुआ, जैसे ये यहाँ पे पिक्चर में दिखाई दे रहा है। ये दरअसल हर डायरेक्शन से मूवमेंट के थ्रू जो भी एनर्जी आ रही है उसको अब्सॉर्ब कर लेता वाटर सरफेस पे। फ्लोटिंग है तो पानी में तैरता होगा, है ना। यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, फिर ये जो बॉन्ड का एक मोशन था उसको कन्वर्ट कर देता है। देखिए मैं आपको समझाती हूँ, इसका एक इस तरह का बेसिकली आप कह सकते हैं स्ट्रक्चर होता है। ये आपका बॉयज होता है, देन इस तरह से एक चीज होती है। ये जो है बॉयज आपका, ये बेसिकली मूवमेंट करता है, इस तरीके से इसका मूवमेंट होता है जैसे जैसे इसमें पानी की वेव्स जाती हैं। बट ये जो हमने ये पार्ट लगाया है इसको हम फिक्स कर देते हैं, ठीक है, इसको हम फिक्स कर देते हैं। अब ये तो आपका फिक्स है, बट ये अगर वेव के साथ मूवमेंट कर रहा है तो इन दोनों के बीच में आपका एक रिलेटिव, राइट, एक रिलेटिव मौसम मोशन, ठीक है, रिलेटिव मोशन निकल के आता है। इस रिलेटिव मोशन से ही एनर्जी को अब्सॉर्ब करना, देन उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करना, ये सिस्टम यहाँ पर यूज किया गया है। जैसे अब आप थोड़ा सा पिक्चर देखिए, ये फ्लोटिंग स्ट्रक्चर था, ये आपको ब्योय है, ठीक है, जो ऊपर नीचे मूवमेंट आपका दिखाएगा, स्पेयर है, ठीक है, और ये बेसिकली केबल वगैरह लगाई गई है, इसको प्लेट के माध्यम से फिक्स कर दिया गया है। क्लियर है, पिक्चर देख के चीजें आसान हो जाती हैं, ठीक है। और फिर क्या बताया गया है कि बे इलेक्ट्रिक पावर में बेसिकली चेंज होता है।
आइए देखते हैं सिंधुजा के अंदर क्या क्या है। मैंने बताया एक बॉय है, एक स्पेयर है, इलेक्ट्रिक मॉड्यूल है, ठीक है। जो बेसिकली ये वर्टिकली सबमर्ज फ्लोटर्स होते हैं, ये वेव एनर्जी को क्या है, अब्सॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पिस्टन है ना का क्या है, एक बेसिकली लीनियर जनरेशन हो रहा है इनटू आपका इलेक्ट्रिसिटी। मैंने आपको आसान करके समझा दिया है, उसको ध्यान रखिएगा। अभी फिलहाल ये हंड्रेड what का एनर्जी जो है जनरेट कर सकता है। लेकिन अब देखिए यहाँ पर दो तीन चीजें आती है। हमेशा विंड की स्पीड्स एक तो नहीं होती, और हमें पता है समुद्र के अंदर जो वेव बनती है वो विंड की स्पीड पर बहुत डिपेंड करती है। तो मान लीजिए कभी विंड बहुत स्लो है, वेव्स उस हिसाब से जनरेट नहीं हो पा रहे, तब तो फिर भी चलेगा। लेकिन कभी समुद्र के अंदर स्टॉर्म्स वगैरह आ गए तो क्या ये काम करेगा? This is the question. तो एक्चुअली साइंटिस्ट ने इसका एक्सपेरिमेंट तब किया था जब भारतीय मौसम विभाग के द्वारा यहाँ पर एक रेड अलर्ट किया गया था, इसमें परफॉर्म अच्छा किया था। बट अगेन दो सिनेरियो बनते हैं। समुद्र के पास आपने बेसिकली कुछ इस तरह का ये सिस्टम बनाया है। यहाँ से तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो चेन्नई जैसे सिटी तक इसको ले जाना क्या फिजिबल होगा? नहीं, ना ही इतनी एनर्जी प्रोड्यूस करता है कि सिटी तक ले जाया जाए। आगे चल के कल को इसकी कैपेसिटी बढ़ा भी देंगे तो अभी ये महंगी पड़ती है अगर कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज के साथ कंपेयर करें तो। कुछ इस तरह की एप्लीकेशन तो अभी इसकी दिखाई नहीं देती है। Then इसका फायदा क्या है? मान लीजिए ये आपका एक सी है, इसके पास ये आपका तट है, यहाँ पर कोई प्लांट आपका लगा हुआ है, कोई फैक्ट्री, कोई प्लांट, कुछ भी। इसके लिए जो सिटी है आपकी चेन्नई, यहाँ पर अगर एक ग्रिड है, ठीक है, उस ग्रिड से एनर्जी लेके आना तो आपका क्या है, ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट है वो हाई होगा। बिजली को यहाँ से यहाँ लेके आना, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर, केबलिंग वगैरह सब चाहिए। तो इसके लिए ये जो तट के पास प्लांट है, तट पे ही बना हुआ एक सिस्टम यूजफुल हो सकता है। तो ये इसकी एक एप्लीकेशन हो सकती है, ठीक है, समझ गए। चलिए ये क्लियर हो गया। सिग्निफिकेंस की बात करें, जो कोस्टल स्टेट है, आइलैंड है, है ना, वहां पर बेसिकली 40 से 50 गीगावाट वेव एनर्जी को जनरेट करने में ये हमें हेल्प करेगा, ठीक है। हो सकता है कि हमारे जो क्लाइमेट चेंज गोल है कि 2030 तक हमें 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट करना है, वो भी हमें अचीव करने में ये हेल्प करे, ठीक है। इसी तरह से बेसिकली क्या है कि हम अगर रिमोट वाटर डिसैलिनेशन सिस्टम लगाएं या सर्विलेंस कैमरा वगैरह लगाएं, ठीक है, तो उस सब में भी ये जो है हेल्प आउट करेगा, ठीक है। इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कुछ इसकी सिग्निफिकेंस बताई हुई है। थर्ड टॉपिक की तरफ चलते हैं। क्या था न्यूज में? New fossils offer a glimpse into thriving ecosystem 266 million ago, यानी कि 266 मिलियन ईयर एगो के कुछ जीवाश्म, कुछ फॉसिल्स हमें मिले हैं। कहाँ मिले? अफ्रीका के जो रिसर्चर्स हैं उनको टाइनी इंसेक्ट के फॉसिल्स मिले हैं।
वो भी कैसे, जैसे हमने पहले कभी नहीं देखे थे, हमें पहले कभी नहीं मिले थे। कुछ इंपॉर्टेंट प्लांट के नमूने भी मिले हैं, ठीक है, जो बेसिकली हमारी इस समझ में एक आप कह सकते हो वृद्धि करते हैं कि ये सारी चीजें इवॉल्व कैसे हुई हैं, ठीक है। There are some pictures of it, आप इसको देख सकते हो। सिग्निफिकेंस क्या है फाइंडिंग की, देखिए मैंने आपको क्या बताया कि हमारे अर्थ की इवोल्यूशन के बारे में समझ ये बढ़ाते हैं। अभी तक हमें पता है कि देखिए हम जो हैं पांच मास एक्सटिंक्शन ऑलरेडी अर्थ पर फेस कर चुके हैं, यानी कि पांच बार ऐसा हुआ है कि जितनी भी जो है स्पीसीज इस अर्थ पर रहती थी वो एक तरीके से हट गई थी, मिट गई थी। फॉर एग्जाम्पल डायनासोर्स के बारे में हम पढ़ते हैं ना कि अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि सारे डायनासोर्स जो है खत्म हो गए, तो वो भी एक मास एक्सटिंक्शन ही हुआ था। पांच हो चुके हैं, अभी छठा मास एक्सटिंक्शन ऑन गोइंग है, ऐसा साइंटिस्ट बोलते हैं। जो पांच हुए थे वो नेचुरल कॉजेस की वजह से हुए थे, कई बार आइस एज आ गया या कुछ भी हुआ। छठे वाले के साथ ये थोड़ी सी बात है कि ये नेचुरल कॉज की वजह से नहीं, मैनमेड कॉजेस की वजह से हो रहा है। ह्यूमंस की वजह से जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है वो एक्चुअली सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन लेकर आ रहा है और ये ऑनगोइंग है। तो कल को हो सकता है अर्थ पर फिर से ऐसा हो कि जितनी भी प्रजातियां मिलती हैं वो सब नष्ट हो जाएं या उनका एक बड़ा हिस्सा नष्ट हो जाए। जब एक बार ऐसा होता है तो दोबारा वापस इवॉल्व होने में मिलियंस ऑफ ईयर का टाइम लग जाता है। थोड़ा समझते हैं। तो देखिए इकोसिस्टम में जो एक्सटिंक्शन के इवेंट्स वगैरह हुए थे उनके बारे में कुछ इंसाइट्स मिलेगी, ठीक है। सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन का जो थ्रेट है उसके बारे में कुछ अंडरस्टैंडिंग करने में हेल्प मिलेगी। तो यहाँ पे फिर से वही बताया गया, पांच हम जो है प्रीवियस एक्सपीरियंस कर चुके हैं, है ना। लास्ट वाला जो हुआ था वो 65.5 मिलियन ईयर एगो हुआ था, ठीक है। यहाँ पर सारे डायनासोर्स वाइप आउट हो गए थे, ठीक है। और यहाँ पर फिर बताया गया कि पहले जो है नेचुरल फिनोमिना की वजह से हो रहा था, बट अब जो हो रहा है वो ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से ड्रिवन हो रहा है। क्लियर? यहाँ पे आप बिग फाइव पांच में, पांच जो मास एक्सटिंक्शन थे उसके बारे में बेसिकली पिक्चर्स के माध्यम से देख सकते हैं। यूपीएससी ने एक पीवाईक्यू, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी यूपीएससी का इस टॉपिक से संबंधित आया हुआ है। तो देखिए पहला जो हुआ था वो लेट ओर्डोविशियन टाइम पर हुआ था, करीब 440 मिलियन ईयर्स एगो। यहाँ पे सारे स्पीसीज का करीब 85% वैनिश आउट हो गया था। सेकंड जो आया था वो बेसिकली लेट डेवोनियन में आया था। थर्ड जो था लार्जेस्ट था, यहाँ पे 95% ऑफ ऑल स्पीसीज जो है वाइप आउट हो गई थी। ये पर्मिनियन के टाइम पे आया था 250 मिलियन ईयर एगो। फिर फोर्थ जो आया था ये जुरासिक में आया था, ठीक है। और फिफ्थ जो आया था ये क्रेटेशियस में बेसिकली आया था। और यहाँ पे जो भी नॉन एवियन डायनासोर्स थे वो सारे के सारे विलुप्त हो गए थे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्थ टॉपिक की तरफ।
ये बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। यहाँ पर देखिए, OpenAI's ChatGPT crosses 1 million users in less than a week since launch. कोई चैटबॉट लॉन्च हुआ, एक हफ्ते के अंदर 10 लाख से ज्यादा लोगों ने उसको ज्वाइन किया। तो व्हाट इज इट, राइट? तो देखिए, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में रिसर्च करने वाली कंपनी है जिसका नाम है ओपन एआई। उन्होंने चैट जीपीटी को जो है बेसिकली बनाया है, अनाउंस किया है। ठीक है, यहाँ पे जीपीटी का मतलब है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर। ये एक तरीके से कंप्यूटर लैंग्वेज मॉडल है, भाषा के मॉडल्स होते हैं। तो ये बेसिकली जीपीटी थ्री वाला है और ये कंप्यूटर लैंग्वेज मॉडल है। बेसिकली ये जो चैट बॉट है ये ह्यूमंस की तरह जो है बात कर सकता है। जब भी आप इससे कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो ये एक एसे के फॉर्म में, not in like bullet points और कीवर्ड्स, एक एसे के फॉर्म में एक नेचुरल बिहेवियर जो ह्यूमन का होता है बोलते हुए उसको रिफ्लेक्ट करते हुए आपको रिस्पॉन्स दे सकता है। दैट मीन्स आपको ऐसा लगेगा आप किसी इंसान से बात कर रहे हैं। ठीक है, ये इसकी खासियत है। यहाँ पर आप देखिएगा कि आपको बिल्कुल ऐसा लगता है कि शायद आप किसी दूसरे इंसान से बात कर रहे हैं। ठीक है, ये बहुत इंटेलिजेंट आंसर्स देता है। अगर इसकी एप्लीकेशंस की बात करें तो आप हैरान हो जाएंगे जानकर, किसी मूवी की स्क्रिप्ट भी ये चैटबॉट लिख सकता है। इसके अलावा अगर आपको किसी चीज़ की समराइजेशन करनी है वो भी कर सकता है, समरी लिख सकता है, कीवर्ड्स ढूंढ के आपको दे सकता है। अगर आप कॉम्प्लेक्स टॉपिक इससे पूछना चाहते हैं, लाइक कोडिंग वगैरह आप पूछना चाहते हैं, वो भी ये बता देता है। इवन कुछ लोग इसका यूज़ करके कोड्स भी लिख रहे हैं, यानी कि आप चैट बॉट से पूछ लेते हैं कि अगर मुझे ये एप्लीकेशन चाहिए तो इसके लिए क्या कोड होंगे, तो वो भी ये बता देता है। अब क्वेश्चन उठता है, ये जो चैट बॉट है ये सब किस आधार पर कर रहा है? ये कर रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर। इसमें भी एक कॉन्सेप्ट आपको पता होनी चाहिए, that is machine learning. Machine learning एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं एरिया है। इसी मशीन लर्निंग के अंदर एक सबसेट है, that is deep learning. Deep learning जो है, जैसे हमारे ह्यूमंस के एक आप कह सकते हैं न्यूरॉन्स होते हैं, उसी की कॉपी करते हुए न्यूरल नेटवर्क पर काम करता है। ठीक है, जैसे हमारे दिमाग में न्यूरॉन्स के द्वारा हम सारा डाटा इकट्ठा करते हैं, प्रोसेस करते हैं, रिकॉल करते हैं, सारा का सारा उसी के बेस पे है। इसी तरह ये न्यूरल नेटवर्क होता है जिसमें अलग-अलग लेयर्स होते हैं, उन अलग-अलग लेयर्स में काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन साइमल्टेनियसली प्रोसेस होती रहती है। ये एक ऐसा तरीका है, ऐसा नेटवर्क है कि फिर इसके माध्यम से डीप लर्निंग में मशीनें बहुत कुछ सीख सकती हैं।
इन मशीनों को आप पुराना बहुत सारा डाटा जब फीड करते हो तो ये आने वाले टाइम के लिए एक जो है चीज़ों को क्रिएट कर लेती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने मशीन को बहुत सारे ह्यूमंस के जो है पिक्चर दिखाए हैं, बहुत सारे काऊ के पिक्चर दिखाए हैं, और फिर आने वाले टाइम में अगर उसको कोई थर्ड पिक्चर दिखे तो वो मशीन ये बता पाएगी कि ये ह्यूमन और काऊ में से कुछ है या नहीं है। ये तो बहुत सिंपल एग्जाम्पल था। जिस तरीके से इंसान पुराने डाटा के बेस के आधार पर सीखते हैं, बच्चे भाषा सीखते हैं, पढ़ाई सीखते हैं, मैथमेटिक्स सॉल्व करना सीखते हैं, उसी तरीके से मशीनें भी चीज़ें सीख जाती हैं। इसे डीप लर्निंग के कॉन्सेप्ट पे ये काम करता है, राइट। और यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि बेसिकली ट्रांसलेशन का काम इसके द्वारा हो सकता है, जो गूगल के द्वारा भी होता है। रिकमेंडेशन ये काफ़ी सारी चीज़ों की आपको दे सकता है। इससे भी बड़ी महत्वपूर्ण बात यह कि आपने इससे पहले क्या पूछा था ये उसको याद रखता है, और अगली बार आपकी चैट को और इम्प्रूव करने में, अपने रिस्पॉन्सेज को बेटर करने में उसको ये हेल्प करता है, ठीक है। इसके अलावा बेसिकली ये भी ध्यान रखिएगा कि अकेडमिक आर्टिकल्स, लिटरेरी वर्क्स भी इसके द्वारा किया जा सकता है। तो सब कुछ अगर चैटबॉट कर लेगा तो हम लोग क्या करेंगे, right? Well, this is the question. फिर यहाँ पर देखिए बताया गया है कि बेसिकली डीप लर्निंग क्या है, एक सबसेट है मशीन लर्निंग का, है ना। न्यूरल नेटवर्क के बेस पर ये काम करता है, तीन या तीन से ज्यादा इसमें लेयर्स होती हैं। ये बेसिकली स्टिमुलेट करता है वैसा बिहेवियर जैसा ह्यूमन ब्रेन का होता है। हालांकि ह्यूमन की जो एक ब्रेन की एबिलिटी है उससे भी ये दूर है, शुक्र है, लेकिन लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा से ये सीखता है। अब अगर मैं ये कहूँ कि इस चैटबॉट की इतनी सारी विशेषताएं, इतने सारे बेनिफिट्स हैं, तो लिमिटेशन क्या हो सकती है, यहीं से समझ जाइए। लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा से मशीन ने कुछ सीखा। अब आप बताइए, इस दुनिया में रेसिज्म है, सेक्सिज्म है, मेन वुमेन को लेकर एक जेंडर डिस्क्रिमिनेशन दिखाई देता है। अगर यही डाटा मशीन के अंदर जाएगा तो मशीन के जो आउटकम्स आएंगे वो क्या बाइसेस के साथ नहीं आएंगे, है ना। यहाँ पे कलर को लेके जो एक भेदभाव दिखता है, मेन वुमेन को लेके जो भेदभाव दिखता है, रेसिस को लेके भेदभाव दिखता है, अगर उसी तरह का डाटा हम मशीन्स को फीड करेंगे तो इन फ्यूचर मशीन्स भी शायद बाइसेस होकर काम करेंगे, क्योंकि जो डाटा आपने दिया उसी से उन्होंने सीखा। तो ये बेसिकली एक आप कह सकते हैं शॉर्टकम इस चैटबॉट का भी है, ठीक है। यूजेस और लिमिटेशन की बात करते हैं। देखिए, real world application, digital marketing, online content creation, answering customer service queries, code वगैरह को डीबग करना, ये सारे इसके एप्लीकेशन हैं जो मैंने आपको बताए। ओकेजनली इनएक्यूरेट इंफॉर्मेशन में प्रोड्यूस कर सकता है because it's a machine ultimately, है ना, उसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। इसके अलावा इसकी जो नॉलेज है ना, 2021 से पहले जो ग्लोबल इवेंट हुए थे वहीं तक रिस्ट्रिक्ट है, क्योंकि उतना डाटा इसको फीड किया गया था, ठीक है।
दूसरा क्या है कि ये परपेचुएट कर सकता है सोसाइटल बाइसेस, जो मैंने आपको बताया है ना कि ये जो रेस, जेंडर, कल्चर को लेके हमारे बाइसेस हैं ये सर्व सर्वदा के लिए हो जाएंगे, क्योंकि मशीनें भी वैसे ही काम करने लगेंगी, राइट। अब देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, जैसे किसी ने पूछा है क्वांटम कंप्यूटिंग को सिंपल टर्म्स में बता दो, है ना, क्रिएटिव आइडियाज दे दो अगर मुझे बर्थडे सेलिब्रेट करना है, मैं H T T P request JavaScript पे कैसे बनाऊं, उसके ये जो है आंसर कर रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये गूगल को भी रिप्लेस करता, कर सकता है, मे बी, बट गूगल एक सर्च इंजन है, दैट मीन्स वहाँ पे चीज़ें आप ढूंढते हो, right, right kind of questions आप पूछते हो और उन क्वेश्चंस के कीवर्ड के बेस पे गूगल आपको इन्फॉर्मेशन देता है। चैटबॉट आपसे कन्वर्सेशन करता है, राइट। तो ये एक डिफरेंस है। बात करते हैं फिफ्थ टॉपिक की, जगदीश चंद्र बसु। अभी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो थी, संस्कृति मंत्रालय जो था, उन्होंने international conference on the contribution of Jagdish Chandra Basu को जो है सेलिब्रेट किया था, क्योंकि उनका वन सिक्सटी फोर्थ बर्थ एनिवर्सरी था। ठीक है, यहाँ पर देखिए उनकी फोटो दिखाई गई है। उनके कंट्रीब्यूशन की बात करें तो उन्हें वायरलेस कम्युनिकेशन को डिस्कवर किया था और इनको फादर ऑफ रेडियो साइंस भी कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने सेस्मोग्राफ बनाया था जो प्लांट ग्रोथ को मेजर करता है। इसके अलावा मिलीमीटर रेंज जो वेवलेंथ की होती है माइक्रोवेव्स में, माइक्रोवेव्स 30 सेंटीमीटर टू 1 मिलीमीटर, तो ये जो मिलीमीटर है इस पर इन्होंने काफी काम किया था। बोस इंस्टीट्यूट इन्होंने स्टैब्लिश किया था, अ, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में, ताकि मॉडर्न रिसर्च को जो है प्रमोट किया जा सके। यहाँ पे देखिए एक वेव्स का पूरा स्पेक्ट्रम आपको दिखाया गया है, है ना। अगर आप देखेंगे तो ये आपको एक माइक्रोवेव का स्पेक्ट्रम दिखाई देता है। ठीक है, आगे चलते हैं। कंट्रीब्यूशन टू इंडिया, वो टीचर रहे हैं एस एन बोस के, अ, मेघनंद शाह के, पीसी महालनोबिस के। बेसिकली उन्होंने जो एक्सपेंशन ऑफ एक्सपेरिमेंटल साइंस था उसको इंडिया में प्रमोट किया था। इसके अलावा उन्होंने सोसाइटी के लिए भी काम किया, जैसे स्लेवरी को जो है उन्होंने विरोध किया, ब्रिटिशर्स के द्वारा जो बेसिकली डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था उसका उन्होंने सत्याग्रह के जरिए विरोध किया। यहाँ पे आप देखेंगे प्रसार भारती ने उनके लिए एक ये ग्राफिक बनाया था जिसमें बताया गया है फर्स्ट साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये कहा कि पौधे भी हमारी तरह जिंदा होते हैं, उनका भी एक साइकिल होता है, वो एक एनिमल्स की तरह फंक्शन करते हैं। उन्होंने रेडियो और माइक्रोवेव ऑप्टिक्स पर काफी अच्छी रिसर्च की थी। आई ट्रिपल ई ने ही उनका नाम फादर ऑफ रेडियो साइंस रखा था। ठीक है, इसके अलावा मैंने बताया एक स्ट्रेसोग्राफ उन्होंने बताया था जो प्लांट की ग्रोथ को मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट था। चंद्रमा पर एक क्रेटर है जो इनके नाम पर रखा गया है। These are some information about him, इनको थोड़ा सा याद रखिएगा। अब हम अपना लास्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं। देखिए, ISRO inks memorandum of understanding with Social Alpha to establish space tech innovation network, that is SPIN. तो अभी इसरो ने क्या किया है, एक समझौता साइन किया है सोशल अल्फा के साथ, ताकि ये जो स्पिन है इसको क्रिएट किया जा सके।
ये स्पिन किस लिए बनाया जा रहा है? तो मानकर चलिए जो एक स्टार्टअप का इकोसिस्टम है या फिर जो एक स्पेस एंटरप्रेन्योर इकोसिस्टम है उसको प्रमोट किया जा सके, उसको हेल्प की जा सके, उसको एक लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा सके, ताकि हमारे यहाँ स्पेस के अंदर स्टार्टअप कल्चर प्रमोट हो, एंटरप्रेन्योर्स निकल कर आए, एक कंपटीशन हो, है ना, स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर और अच्छे काम हो, इसलिए इसको बनाया जा रहा है। समझ गए? ये पहला ऐसा डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म है जो इनोवेशन, क्यूरेशन और वेंचर डेवलपमेंट का काम करेगा ताकि स्पेस एंटरप्रेन्योर इकोसिस्टम को ब्लूम मिले, अच्छा हो जाए, है ना। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि वन ऑफ काइंड पीपीपी है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है स्टार्टअप्स के लिए, स्पेस एंटरप्रेन्योर इकोसिस्टम के लिए, ठीक है। ये एक लेवल प्लेइंग फील्ड देगा ताकि सारे स्टेक होल्डर्स लगातार कोलैबोरेट कर सकें। इसके बारे में एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट ये भी है कि स्पिन इनोवेशन चैलेंज ये लेकर आ रहे हैं, जहां पर इन्होंने ये कहा है कि जैसे urbanisation, mapping, natural resources management, ये कुछ चीजें हैं, तो इनके लिए आप क्या है सॉल्यूशंस को डेवलप कीजिए। एक चैलेंज इनके द्वारा जो है दिया गया है जहाँ पे स्टार्टअप्स इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन देंगे, जो अच्छा करेगा उसको प्राइस मिल जाएगा, correct. Now there are two questions, Hindi और इंग्लिश दोनों में दिए गए हैं, सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने पूरा लेक्चर मोस्टली इंग्लिश हिंदी मिक्स लिया है। चलिए यहाँ पे देखते हैं पुनर्योजी कृषि यानी कि रीजनरेटिव एग्रीकल्चर के बारे में कुछ स्टेटमेंट है। हाल ही में यूनाइटेड नेशन डब्ल्यू एच ओ के शिखर सम्मेलन में इस पे चर्चा की गई थी। दिस इज रॉन्ग, क्योंकि आईपीसीसी के द्वारा अपनी रिपोर्ट में इसके बारे में बताया गया था। ये केवल जैव विविधता सुधार पर केंद्रित है, है ना, सिर्फ फोकस करती है बायोडाइवर्सिटी इंप्रूवमेंट पे, अगेन रॉन्ग, क्योंकि ये होलिस्टिक फार्मिंग पर फोकस करती है। रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का कम उपयोग करने से हमें पुनर्योजी कृषि में मदद मिलेगी। Less pesticides and fertiliser help मिलेगी, यस हेल्प मिलेगी। तो दो गलत है, एक ठीक है, हमारा आंसर सी, केवल तीन जो है ठीक हो जाएगा, ओनली थ्री, करेक्ट। इसके बाद यहाँ पर जो है पूरी की पूरी एक्सप्लेनेशन दी गई है, पीपीटी आपको दे दी जाएगी, मेरा टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है मिल जाएगा या फिर कमेंट सेक्शन में भी आपको जो है मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चैट जीपीटी के बारे में स्टेटमेंट है, ये है generative pre trained transformer three, a kind of computer language model. Yes it is a computer language model, this is right, ठीक है, ये आपने यहाँ पर देखा। फिर ये क्या है, कन्वर्सेशनल चैटबॉट है जो बात करता है लाइक अ टिपिकल रोबोट, ठीक है। क्या ये ठीक है, ये आप थोड़ा सा सोचिए, है ना। अब यहाँ पे आ जाइए, सी सॉल्यूशन, भाई ये पूरा ठीक है, ये कन्वर्सेशनल चैटबॉट तो है ही, और ये ऑलमोस्ट एक अनदर ह्यूमन बीइंग की तरह बेसिकली क्या है, बात करता है, राइट। तो stay tune, this is all from my side. मुझे उम्मीद है हमारा ये नया इनिशिएटिव आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा और ये आपको पसंद भी आया होगा। प्लीज़ अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में दीजिएगा ताकि मेरी टीम तक ये बात पहुंचे कि आपने इस इनिशिएटिव को पसंद किया है, ताकि हम लगातार वीडियोस को लेकर आते रहें। मेरी स्लाइड ही कह रही है stay tune. Thank you so much, जय हिंद। And yes, subscribe to supercoaching ias byTestbook, ये नहीं भूलना है। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे, नमस्कार।